हेलो फ्रेंट्स वोगतिया आप सभी का सॉलूशन दिर से यूटूब शनल में फ्रेंट्स इस वीडियो में कोश्चन टेक सरे लिडिक पर्टी सेट लिया है इस पर्टी सेट में 33 कोश्चन कवर करेंगे आप लोगों को जरू बताना है कि आप लोगों ने 33 में से कितना स्कूर किया है और इस वीडियो का जो PDF फायल है आपको टेलीगराम के चैनल पर एक से दो दिन मिल जाएगा तो टेलिग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्किप्सिन में है तो आप सभी लोग जो है टेलिग्राम को जोईन कर लीजे और लाश्ट में मैं जो कोशन पोचता हूँ उसका भी आंसर आप लोग कमेंट आक्स में जरो दीजेगा आंसर तो चलिए इस प्रैट्टे सेट को शुरू करते हैं अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट की चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आकों प्रेस करें चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी लोग जो है मेरे साथ सा लाइब चट में भी आंसर देते रहे मैं सबी के comment जो है read कर रहा हूँ तो चलिए spread is set को शुरू करते हैं सबसे पहले question question मबन सबसे पहले मैं question tag के बारे में आपको explain कर देता हूँ question tag जो होता है जो sentence दिया रखा होता है उसके just opposite बनेगा question tag और question tag जो है हमीशा small letter से शुरूआत होगी और last में question mark जरूर आएगा आप सबी लोग याद रखिएगा question tag में हमीशा आपको last में question mark लिखना है और बाकी आपको जो helping word दी होगी बस वही लिखना है और अगर हमारा sentence negative है तो question tag जो है यह positive होगा तो question number one दिया है she is not working तो इसका question tag correct क्या हो जाएगा तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option यहाँ पे इसका is she correct हो जाएगा किस option में दिया है तो यहाँ पे इसका be option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा जो यहाँ पे helping word दी रखी होगी उसी को लिखना है अगर यह negative है sentence हमारा तो question tag जो है positive बनेगा और subject जो भी लिखा होगा उसी को आपको लिखना है तो यहाँ पे is she इसका correct हो जाएगा last में question mark आपको जरूर लगाना है तो यहाँ पे इसका be option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा अगला question question number two they had not gone there तो यहाँ पे इसका right option क्या हो जाएगा तो यहाँ पे इसका helping verb क्या दिया है head not दिया है तो question tag हमारा बनेगा positive क्योंकि sentence हमारा है negative तो यहाँ पे इसका हो जाएगा head they किस option में दिया है तो इसका option हो जाएगा option see correct हो जाएगा बिल्कुल simple है अगर आपको tense आता है तो आप इसको कर ले जाएगे केबल इसमें helping verb का use करना है question tag में कुछ special rules होते हैं तो इसको मैं explain कर दूँगा अगला question question number third we are reading तो इसमें आप लोग सोचली जिस correct option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है positive है तो इसका question tag बनेगा negative तो यहाँ पे इसका aren't we किस option में दिया है तो यहाँ पे इसका a option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा aren't we इसका correct हो जाएगा जो subject दिया है उसी को लिखना है जो helping verb दी है उसी को लिखना है अगर sentence हमारा positive है तो question tag बनेगा negative यह आप लोग याद रखिएगा और last में question mark आपको जरू लगाना है अगला question question number 4 you will do this job तो इसमें आप लोग सूच लिजे इसका right option क्या हो जाएगा sentence हमारा positive है question tag जो है यह बनेगा क्या यह बनेगा negative तो इसका हो जाएगा want you किस option में दिया है तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option यहाँ पे इसका see option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा will का जो negative form होता है यह होता है want आप सबी लोग याद रखिएगा आप लोग confused मत हो जाएगा will का जो है want होता है तो यहाँ पे मैंने जो है negative लिखा है want you यह इसका correct हो जाएगा अगला question question number 5 he isn't going to do it तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option d correct हो जाएगा अगला question question number 6 you enjoyed that तो इसमें आप लोग सोच लिजे इसका right option क्या हो जाएगा यहाँ पे enjoyed जो लिखा है यह verb की second form है मतलब की sentence हमारा जो है यह past indefinite में है verb की second form यहाँ पे दीर रखी है तो यहाँ पे इसका जो question tag बन जाएगा यह हो जाएगा didn't you यह किस option में दिया है तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option यहाँ पे इसका c correct हो जाएगा मैं आपको structure बता देता हूँ past indefinite का तो past indefinite में जो है यह होता है did not और बर्ब की होती है first form अगर sentence हमारा negative है तो अगर sentence हमारा जो है positive है तो बर्ब की हमें लगाना है second form cable यह आपको याद रखना है sentence हमारा जो है यह positive था तो यहाँ पे जो आया है बर्ब की second form दी है enjoy की second form enjoyed होती है तो यहाँ पे इसको जब negative बनाएंगे तो इसका हो जाएगा didn't तो यहाँ पे didn't you यह subject दिया रखा है तो यहाँ पे इसका c option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा अगला question कुछ नमा 7 he doesn't write very well तो इसमें आप लोग सोच लिजिए इसका right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है negative है तो इसका question tag बनेगा positive तो यहाँ पे does ही इसका correct हो जाएगा option यह correct हो जाएगा अगला question कुछ नमा 8 we love it तो इसमें आप लोग सोच लिजिए इसका right option क्या हो जाएगा तो sentence हमारा जो है present indefinite में है तो present indefinite में जो बर्व होती है helping बर्व होती है यह होती है do और does अगर हमारा जो subject है यह plural है तो यहाँ पे do आएगा अगर singular है तो does आएगा तो we जो है अपने आप में plural है तो इसके साथ आएगा do तो यहाँ पे sentence का correct हो जाएगा question tag यह हो जाएगा don't we क्योंकि sentence हमारा positive है question tag negative बनेगा तो don't we correct हो जाएगा अगला question question number 9 it doesn't work तो इसमें आप लुक्सूच लिजिस का right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है यह negative है question tag बनेगा positive तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा does it option यहाँ पे इसका a option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा अगला question question number 10 they don't live in labor pool तो इसमें आप लुक्सूच लिजिस का right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है negative है तो इसका question tag बनेगा positive तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा यह हो जाएगा do they option यहाँ पे इसका be option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा friends अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like और आट में 10 friends वीडियो को जरूर शेखिया करें अगला question question number 11 see works in sales तो इसमें आप लुक्सूच लिजिस correct option क्या हो जाएगा sentence हमारा positive है question tag बनेगा negative तो यहाँ पे doesn't she is का correct हो जाएगा option a correct हो जाएगा अगला question question number 12 it looks perfect there तो इसमें आप लोग सोच लिजिस correct option क्या हो जाएगा sentence हमारा positive है question tag बनेगा negative तो किस option में दिया है doesn't it option यहाँ पे इसका see correct हो जाएगा अगला question question number 13 we went there last year तो इसमें आप लोग सोच लिजिस correct option क्या हो जाएगा go की second form जो है यह went होती है और third form जो है यह होती है gone तो आप लोग याद रखिएगा second form जो है went होती है तो यहाँ पे second form लिखी है मतलब कि past indefinite आया है तो past indefinite की जो बर्व होती है यह होती है did not अगर हमें negative में लिखना है तो did not और बर्व की first form तो यहाँ पे sentence हमारा जो है यह positive है question tag बनेगा negative तो यहाँ पे इसका didn't we किस option में दिया है option यहाँ पे इसका d option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा अगला question question number 14 I don't know him तो इसमें आप लोग socially just correct option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है यह present indefinite में है और negative है तो इसका question tag बनेगा यह बनेगा do I तो यह किस option में दिया है option यहाँ पे इसका be option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा अगला question question number 15 Ram is doing maths तो इसमें आप लोग socially just correct option क्या हो जाएगा यहाँ पे sentence हमारा जो है यह दिया है present continuous में तो यहाँ पे sentence हमारा है positive तो question tag बनेगा negative तो यहाँ पे इसका isn't हो जाएगा और ही ही हो जाएगा तो isn't ही किस option में दिया है option यह correct हो जाएगा Ram के according यहाँ पे जो आएगा यह pronoun आएगा ही आप लोग याद रखिएगा यहाँ पे Ram नहीं लिखना है आपको इसके according जो भी pronoun होगा वो लिखना है not eaten तो इसमें आप लोग सूच लिजे इसका right option क्या हो जाएगा तो question number 16 में जो है यह sentence हमारा जो है किस tense में दिया है यह दिया है present perfect में और वो भी negative दिया है तो इसका question tag बनेगा यह बनेगा positive तो यहाँ पे इसका has she इसका correct हो जाएगा पारूल जो है यह लड़की है तो लड़की के according जो pronoun लगाएंगे यह लगाएंगे she तो यहाँ पे question number 16 का right option हो जाएगा option b correct हो जाएगा अगला question question number 17 she plays chess beautifully तो इसमें आप लोग सोच लिजेज का right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो दिया है यह present indefinite में दिया है और हमारा जो sentence है यह positive है question tag बनेगा यह बनेगा negative तो यहाँ पे doesn't she इसका correct हो जाएगा option c correct हो जाएगा question number 17 का अगला question question number 18 we play fair तो इसमें आप लोग सोच लिजेजिज का right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है यह present indefinite में है और sentence हमारा जो है positive है तो इसका question tag जो बनेगा यह बनेगा don't यहाँ पे मैं लग देता हूँ don't we तो don't we किस option में दिया है तो इसका जो है typing में error है आप लोग यहाँ पे जो है देखी जगे आप लोग we कर दीजे बाकी मैं इसका जो है सुधार दूँगा बाकी pdf में आपको सुधार के मिल जाएगा बाकी थोड़ा typing में error है आप लोग इसको सही कर दीजे तो यहाँ पे sentence हमारे जो है present indefinite में है तो यहाँ पे helping बर जो आएगी यह आएगी don't we इसका correct हूँ जाएगा बाकी इसका a option यहाँ पे इसका correct हूँ जाएगा देखो आप हटा दीजे we कर दीजे बाकी इसका मैं सुधार दूँगा pdf में तो यहाँ पे इसका a option यहाँ पे इसका correct हूँ जाएगा देखो हटा के आप लोग we कर दीजे sentence हमारा correct हूँ जाएगा अगला question, question number 19 they went to the park तो इसमें आप लुक्सोच लिजिए स्का right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है past indefinite में दिया है तो इसकी helping बर्व जो होती है did not अब बर्व की first form होती है तो यहाँ पे जो है यह हो जाएगा sentence हमारा जो है positive है question tag बनेगा negative तो इसका didn't, they correct हो जाएगा इसका c option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा अगला question, question number 20 he had nothing तो इसमें आप लुक्सोच लिजिए स्का right option क्या हो जाएगा जब भी sentence में आपको nothing, barely, hardly, no neither, none, nobody, no one, nothing, seldom, scarcely, rarely देखने को मिल जाता है तो यह जो है negative words होते है तो sentence हमारा जो है negative है क्योंकि यहाँ पे nothing दिया है तो इस बज़े से हमारा जो question tag बनेगा यह बनेगा positive तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा head ही किस option में दिया है तो इसका a option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा क्योंकि nothing अपने आप में जो है negative word है तो sentence हमारा जो है negative है तो इसका question tag जो बनेगा यह बनेगा positive तो यहाँ पे इसका A option यहाँ पे इसका correct हुजाएगा आगला question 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 21 she seldom weeps तो इसमें आप लोग सोच लिजे सा right option क्या हो जाएगा seldom अपने आपमे negative bird है तो sentence हमारा जो है negative है तो इसका question tag जो बनेगा, ये बनेगा positive, तो यहां पे इसका right option हो जाएगा, does she इसका correct हो जाएगा, क्योंकि seldom अपने आप में negative है, तो sentence हमारा जो है negative है, तो इसका question tag जो बनेगा, ये बनेगा positive, sentence हमारा जो है present and definite में है, तो यहां पे does she correct हो जाएगा, अगला question question 22, this is my pen, तो इस का right option हो जाएगा यह हो जाएगा isn't it correct हो जाएगा isn't it correct तो होगा क्योंकि sentence में helping बर दिये है is तो यहाँ पे isn't हो जाएगा this का जो है this और that का जो आप use करेंगे pronoun उसके लिए use करेंगे it आप लोग याद रखिएगा it pronoun use करेंगे this और that के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यहाँ पे this दिया हो या फिर that दिया हो तो आपको जो pronoun use करना है इनके लिए यह करना है it use करना है आप सभी लोग याद रखिएगा अगर sentence में आपको these यहाँ में लिख देता हूँ these या फिर those देखने को मिल जाता है these या those देखने को मिल जाता है तो इन दोनों के लिए जो pronoun आप use करेंगे ये use करेंगे they यहाँ पर में लिख देता हूँ they use करेंगे अगर these या those देखने को मिल जाता है और this or that के लिए आप it use करेंगे pronoun तो यहाँ पे इसका it correct हो जाएगा isn't it option c correct हो जाएगा अगला question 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 23 there is a cow तो इसमें आप लोग सोच लिजिसका right option क्या हो जाएगा तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा यह हो जाएगा isn't there इसका correct हो जाएगा मैंने आपको क्या बताया है this और that के लिए आप it use करेंगे pronoun अगर these और those दिया है तो उसके लिए they use करेंगे अगर आपको one दिया है तो one के लिए one use करेंगे pronoun आप सभी लोग याद रखियेगा अगर आपको there दिया है तो there के लिए there use करेंगे it दिया है तो it के लिए it use करेंगे आप सभी लोग इतने याद रखिएगा यह प्रनाउन तो यहाँ पी इसका isn't there correct हो जाएगा अगला question कुश्चनम 24 this girl was dancing तो इसमें आप लोग सोच लिजेश का right option क्या हो जाएगा sentence हमारा दिया है past continuous में दिया है तो इसका question tag बनेगा wasn't she क्योंकि girl के according जो प्रनाउन आएगा यह शी आएगा तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option d correct हो जाएगा अगला question कुश्चनम 25 one man can do this तो इसमें आप लोग सोच लिजेश का right option क्या हो जाएगा तो यहाँ पे can का जो बन जाएगा यह हो जाएगा can't और यहाँ पे one के according one man लिखा है तो यहाँ पे he हो जाएगा तो इसका right option हो जाएगा option b correct हो जाएगा can't ही इसमें correct हो जाएगा अगर यहाँ पे man ना लिखा होता तो आप जो है simply यहाँ पे he की जगे one लिख सकते थे लेकिन यहाँ पे दिया है one man तो man के according यहाँ पे pronoun आएगा he और sentence हमारा जो है positive है question tag बनेगा negative option b correct हो जाएगा friends अब को वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like और अपने 10 friends ने वीडियो को जरूर शेकिया करें अगला question question number 26 somebody invited me तो इसमें आप लोग सोच लिज़ेगा right option क्या हो जाएगा तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option यहाँ पे इसका see correct हो जाएगा sentence हमारा दिया है past indefinite में दिया है बर्प के second form यहाँ पे लिखी है तो यहाँ पे इसका हो जाएगा didn't they correct हो जाएगा somebody के according यहाँ पे जो प्रनाउन आएगा यह यहाँ पे इसका दे correct हो जाएगा option यहाँ पे इसका C correct हो जाएगा अगला question, question number 27 none can ruin me तो इसमें आप लोग सोच लिजे इसका right option क्या हो जाएगा sentence हमारा जो है, यहाँ पे none दिया है तो sentence हमारा negative है तो इसका question tag जो बनेगा यह positive बनेगा, तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा, can they यहाँ पे इसका correct हो जाएगा, क्योंकि none अपने आप में जो है negative word है, तो sentence हमारा negative में दिया है, तो question tag बनेगा positive, तो can का जो हो जाएगा, can they इसका correct हो जाएगा, अगला question question 28 everything is fine, तो इसमें क्या बनेगा, तो यहाँ पे is का हो जाएगा, isn't, तो किस option में दिया है, तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा, isn't it, इसका d option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा, अगला question question 29, nothing has improved, तो इसमें आप लोग सूच लिजेगा, क्या हो जाएगा, sentence हमारा negative है, क्योंकि यहाँ पे nothing दिया है, तो इसका question tag जो बनेगा, यह बनेगा positive, तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा, has it, इसका c option यहाँ पे इसका correct हो जाएगा, अगला question question number 30, something will be good, तो इसमें आप लोग सोच लिजे इसका right option क्या हो जाएगा, sentence में helping verb, जो है will दिया है, वो sentence हमारा जो है positive है, तो इसका question tag जो बनेगा, यह negative बनेगा, तो इसका want it correct हो जाएगा, option यहाँ पे इसका, be option यहाँ पे correct हो जाएगा, अगला question question number 31, all of you are convicts, तो इसमें आप लोग socially just correct option क्या हो जाएगा, helping verb, जो दिया है, आर दिया है, तो इसका हो जाएगा, sentence हमारा जो है positive है, question tag बनेगा negative, तो यहाँ पे इसका aren't you correct हो जाएगा, option यह correct हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो pronoun दिया है, you दिया है, तो aren't you इसका correct हो जाएगा, अगला question, question number 32, none of us have gone there, तो इसमें आप लोग सोच लिजेस का right option क्या हो जाएगा, sentence हमारा जो है negative है, क्योंकि इसमें negative word, none दिया है, तो यहाँ पे question tag जो बनेगा, यह बनेगा positive, तो यहाँ पे have helping verb दिया है, तो इसका हो जाएगा have, we correct हो जाएगा, option यहाँ पे इसका, see correct हो जाएगा, अगला question, question number 33, neither of them is good, तो इसमें आप लोग सोच लिजे, इसका right option क्या हो जाएगा, question number 33, जो है आप लोग के लिए homework है, इसका answer आप लोग को comment box मताना है, इसका right option क्या हो जाएगा, यहाँ पे neither दिया है, तो sentence हमारा जो है negative है, तो इसका question टेक जो बनेगा, यह positive बनेगा, तो इसका answer आप लोग को comment box में बताना है, कि इसका right option क्या हो जाएगा, thank you friends, आप लोगों ने 32 में से कितना score किया है, comment box में जरूँ बताएं, और last time मैं ने जो question पूछा है 33, इसका भी answer आप लोग comment box में जरूँ दीजेगा, friends अगर आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को like और अपने 10 friends में वीडियो को जरूँ शेक्या करें अगर आप channel पर पहले आप विजिट की हैं channel जरूँ सब्सक्राइब करें, मिलते हैं निव वीडियो में तबता के लिए, जय हिंद, वंदे मात्रम